Welcome back friends, this is current affairs funda. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी से लेकर जून के बीच में जो भी इंपॉर्टेंट कमेटीज़ हैं वहाँ से क्वेश्चंस कैसे फॉर्म हो सकता है और बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट में हम समझेंगे कि इस कमेटी का क्या रोल था और इस कमेटी की अध्यक्षता इसके प्रेसिडेंट जो हैं या फिर चेयरमैनशिप किसने की। तो आज की इस वीडियो में हम इन टॉपिक पर फोकस करने वाले हैं। या आपके Banking Exams या फिर SSC या फिर अदर एग्जाम्स हो वहाँ पर जरूर पूछा जाता है। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक वीडियो का अपडेट आप तक आता रहे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दें और इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करके अपने डाउट पूछ सकते हैं, साथ में इस वीडियो को शेयर भी करें। ये पार्ट नंबर वन होगा, इसके बाद मैं एक पार्ट इसका और लेकर आऊँगा जिसमें मैं डायरेक्टली वन लाइनर कमेटीज़ के नाम बताऊंगा आपको, उनसे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो आप लोग कमेंट करके बताएं कि आपको दूसरा पार्ट चाहिए या नहीं, और जैसा भी होगा उसके बाद हम उस वीडियो को आप तक जरूर लेकर आएंगे। तो सबसे जो पहला कमेटी है इसमें कहा है मधुकर गुप्ता जो है ये कमेटी बनाई गई है बॉर्डर प्रोटेक्शन के लिए। तो इसने अभी अपनी रिपोर्ट जो है गवर्नमेंट को सबमिट की है। अब ये किस रीजन के बॉर्डर को एग्जामाइन करने के लिए रिपोर्ट तैयार की गई है। तो देखो मधुकर गुप्ता जो कमेटी है ये जो इंडो पाक बॉर्डर है इसको एग्जामाइन करने के, इसको स्टडी करने के लिए कमेटी बनाई गई है ताकि हमारा जो बॉर्डर प्रोटेक्शन है वो बहुत ही यूज़ हो, अच्छा हो, और वहाँ पर क्या-क्या इरेगुलरिटीज़ हैं उनको स्टडी करने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया। ओके, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। और इस कमेटी की चेयरमैनशिप कौन कर रहे हैं? मधुकर गुप्ता, और ये है फॉर्मर होम सेक्रेटरी। तो क्वेश्चन कुछ इस फॉर्मेट में आपसे पूछा जाता है। एक यहाँ पर और आपका प्रश्न बनता है कि जो म्यांमार बॉर्डर है, ओके, तो इसका भी रिव्यू लिया जा रहा है। तो इसमें भी एक यूनियन गवर्नमेंट ने एक कमेटी का गठन किया है जिसके अध्यक्ष कौन होंगे? रीना मित्रा। ठीक है, ये चीज़ आप नोट कर ले, रीना मित्रा म्यांमार बॉर्डर के लिए इनको इनका जो है कमेटी का हेड बनाया गया है। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बता देना चाहूँगा कि ऐसा है कि जो म्यांमार और भारत है तो इन दोनों की बाउंड्री के लगभग 16 टू 17 किलोमीटर के नियर अबाउट में वहाँ पर जो ट्रेड है वो बहुत ही ज़्यादा आसान है। ओके, मतलब कि एक्सचेंज, वहाँ के जो पीपल हैं वो एक्सचेंज कर सकते हैं बाउंड्रीज को। तो इसको रिव्यू करने के लिए, ठीक है, कि किसी भी तरीके का कोई भी नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट ना हो, तो इसको जो है एग्जामाइन करने के लिए एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया गया यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा। तो उसकी अध्यक्षता रीना मित्रा के द्वारा होगी। तो ये दो पॉइंट आप नोट कर लें। और बात की जाए जो अगर म्यांमार की, तो देखो म्यांमार जो है वो चार स्टेट के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। इन चार भारत के प्रदेश जो हैं इनके साथ में इसकी सीमा जो है ये शेयर होती है। तो दो तीन पॉइंट जो है आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। एक और आपका क्वेश्चन है, ये आरबीआई से रिलेटेड है, बहुत ही जरूरी है। इसमें कहा गया है आरबीआई ने सेटअप किया है एक इंटरडिसिप्लिनरी स्टैंडिंग कमेटी जिसमें वो साइबर थ्रेट्स को रिव्यू करेंगे। तो साइबर थ्रेट्स को रिव्यू करने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया है जिसके हेड कौन होंगे? मीना हेमचंद्रा, ये आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, इनकी यहाँ पर बात की गई है। तो आप ये चीज़ यहाँ पर नोट कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा साइबर थ्रेट्स क्या होते हैं। आप देखते हैं कि Banking में सब कुछ क्या है, ऑनलाइन है, तो आप देखते हैं कि किसी भी थर्ड पार्टी कोई वायरस अटैक है, उन सब चीज़ों से किस तरह के बचाव हो या फिर जो बैंक है वो क्या प्रोटोकॉल यूज़ कर रही है, तो उन सब की चीज़ों की स्टडी के लिए ही ये कमेटी का गठन किया जाता है। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। फाइन। एक प्रश्न आपका यहाँ पर और बनता है, ये भी आरबीआई से रिलेटेड है। आरबीआई ने सुदर्शन सेन जो है इनको बनाया है और ये जो है फिनटेक और डिजिटल बैंकिंग जो है इसको रिव्यू करने के लिए, इसकी स्टडी करने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक इंटर रेगुलेटरी वर्किंग ग्रुप जो है ये बनाया है। तो ये क्या करेगा, स्टडी करेगा जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है, फिनटेक की जो फुल फॉर्म है ये है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी जिसको हम फिनटेक बोलते हैं, और डिजिटल बैंकिंग जो भारत में इसकी स्टडी के लिए ये जो है सुदर्शन सेन को इसका हेड बनाया गया है। ओके, तो ये चीज़ आप नोट यहाँ पर कर सकते हैं। और ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है आरबीआई के सुदर्शन सेन ये हैं, और इसमें तेरह मेंबर की टोटल ये कमेटी है जिसमें एक हेड होंगे और इनके साथ में बारह मेंबर और होंगे। ओके, एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर बहुत ही जरूरी है। इसमें कहा गया है कि जो एचआरडी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जो एचआरडी मिनिस्ट्री है, इसने एक CABE जो गर्ल्स की एजुकेशन है उसके लिए कमेटी का गठन किया है। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर लें। तो जो एचआरडी मिनिस्ट्री है, union home union human resource development ministry, इसने कॉन्स्टिट्यूट किया है एक sub committee on central advisory board of education CABE to look into issues of girls education. ठीक है, तो इसके इस इशू पर वर्क करने के लिए, इसको एग्जामाइन करने के लिए इस कमेटी को बनाया गया है। और इसके हेड कौन है, ये है तेलंगाना के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं और एजुकेशन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है कदियम श्रीहरि। तो ये पॉइंट आप नाम जरूर नोट कर लें, ये हेड होंगे इस कमेटी के। देखो एग्जाम में डायरेक्टली आपसे ये पूछा जाता है कि ये जो कमेटी, पार्टिकुलर कमेटी है, ये किस लिए बनाई गई है, दूसरी चीज इस कमेटी के हेड कौन होंगे। तो इन्हीं दो क्वेश्चन के आसपास में आपका क्वेश्चन वहां पर बनता है, तो आप इन दोनों को यहाँ पर नोट कर सकते हैं। फाइन, तो जो भी ऐसे रीजंस हैं जिसमें गर्ल्स तक एजुकेशन नहीं पहुंच पा रही है या फिर जो सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, ठीक है, तो उन पर वर्क करने के लिए ये जो है कमेटी का गठन किया गया है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर और भी है, बहुत ही ज़रूरी है। इसमें दोस्तों क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने एक टास्क फोर्स बनाने की बात कही थी, जिसमें क्या है कि एक्शन प्लान तैयार किया जाएगा जो आने वाले तीन ओलंपिक गेम्स है। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि भारत का बहुत ही खराब प्रदर्शन था ओलंपिक में, तो इस वजह से ये जो है डिसीजन लिया गया। तो इसमें क्या है कि एक टास्क फोर्स बनाई जाएगी। अब ये आप नोट कर लें कि ये जो टास्क फोर्स है इसमें कितने मेंबर हैं। तो पहले पॉइंट ये है कि इस टास्क फोर्स में आठ मेंबर होंगे और ये आठ मेंबर जो है ये वर्क करेंगे, ये पूरा एक्शन प्लान बनाएंगे कि ओलंपिक जो अपकमिंग ओलंपिक है टोक्यो 2020, जापान में 2020 का ओलंपिक हो रहा है, तो इस ओलंपिक में भारत का प्रदर्शन जो है वो कैसे और अच्छा हो, इसके लिए ये पूरा कमेटी टीम वर्क करेगा। ओके, तो इसमें श्री पुलेला गोपीचंद हैं, ये ओलंपियन और कोच हैं, और श्री जो अभिनव बिंद्रा हैं ये ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं, इनको रखा गया है। राजेश कालरा, ओम पाठक और बीरन को रखा गया है। एस बलदेव सिंह जो है ये कोच हैं, इनको रखा गया हॉकी के। और जीएल खन्ना ये प्रोफेसर एंड डीन है exercise and physiology faculty of applied sciences, ठीक है। और साथ में जो सुदीप संदीप प्रधान है इनको रखा गया। तो टोटल ये आठ लोग हैं, आप इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर सकते हैं। फाइन। दूसरी चीज़ क्या है कि जो भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे आप उनको यहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि स्ट्रक्चर जो एग्जाम्स का है वो कुछ कुछ इस फॉर्मेट में ही बनता है। एक और आपसे क्वेश्चन यहाँ पर कहा गया है कि बिंद्रा और पादुकोण जो है इनको नौ सदस्यीय गवर्नमेंट पैनल है जो कि नेशनल स्पोर्ट्स कोड है, इस पर ये वर्क करने के लिए कमेटी बनाई गई है। तो आप यहाँ पर नोट कर लें, फॉर्म फॉर्मर ओलंपियन जो है ये अभिनव बिंद्रा ये शूटर हैं और लेजेंडरी प्रकाश पादुकोण जो है ये बैडमिंटन है। तो नौ सदस्यीय जो गवर्नमेंट पैनल बनाया गया है, जो फॉर्म किया गया है, ये क्या करेगा कि जो नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट कोड्स हैं और इसके डिसिप्लिन्स हैं इनको एग्जामाइन करेगा। तो आप ये चीज़ यहाँ पर नोट कर सकते हैं। और ये जो कमेटी है, ये जो पूरा पैनल होगा, इसके जो स्पोर्ट्स सेक्रेटरी जो है कमेटी के हेड होंगे वो हैं इंजेती श्रीनिवास, आई श्रीनिवास जो है वो इसके हेड होंगे। तो ये पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। इसी के साथ में मैं एक क्वेश्चन आपको और यहाँ पर देना चाहूँगा, ये ये है कि यूनियन मिनिस्ट्री ने जो यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स को डील करता है तो उसने टीओपी कमेटी बनाई है। टीओपी की फुल फॉर्म आप यहाँ पर नोट कर लें, ये है टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम है, target Olympic podium TOP committee. तो इसमें भी क्या है कि 2020 और 2024 में के जो गेम्स होंगे उनको टारगेट रहकर टारगेट रखकर ये बनाया जा रहा है कि वहाँ पर हम लोग जो पदक तालिका है उसमें एक अच्छा फोकस कर सकें, ठीक है। तो लेकिन इस कमेटी के जो हेड होंगे ये कौन होंगे, अभिनव बिंद्रा, ओके, ये ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं, तो इनको यहाँ पर रखा गया है। तो ये चीज़ आप नोट कर सकते हैं। और इसका ऑब्जेक्टिव है with the objective of identifying and supporting potential medal prospects for 2020 2024 Olympic Games under TOP scheme. तो ये क्वेश्चन भी नात कर लें आप यहाँ पर, क्योंकि आपसे टीओपी स्कीम के बारे में पूछ सकता है, टीओपी की फुल फॉर्म पूछ सकता है, ये पूछ सकता है कि टीओपी कमेटी जो है इसके हेड कौन है। तो यहाँ से आपके दो तीन क्वेश्चन बन जाएंगे। एक क्वेश्चन आपका और यहाँ पर है, इसमें कहा गया है कि जो रतन बटल कमेटी है डिजिटल पेमेंट्स के लिए ये बनाई गई है। तो डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डिजिटल पेमेंट्स को रिव्यू करने के लिए कौन सी कमेटी का गठन किया गया, तो वो कमेटी का नाम है रतन वटल कमेटी, ठीक है। ये ग्यारह सदस्यीय कमेटी है और इसके हेड हैं रतन पी पटेल, इनका पूरा नाम आप नोट कर लें। इन्होंने अपनी फाइनल रिपोर्ट जो है यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री को दी, लेकिन जब फाइनल रिपोर्ट इन्होंने दी तो आरबीआई ने क्या करा, इसका अपोज कर दिया। जो इन्होंने पेमेंट रेगुलेटरी बोर्ड जो है पीआरबी की बात कही, तो इन्होंने इसको आरबीआई ने इसका अपोज किया और कहा कि जो इसको एस्टेब्लिशमेंट जो है वो ठीक नहीं है, ओके, इसमें प्रॉब्लम्स आएंगी, तो केवल इसका रिकमेंडेशन आया था, उसके बाद में आरबीआई ने इसको अपोज किया, ठीक है, जो इन्होंने एक अलग से पीआरबी की बात की थी। तो ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। वैसे ज़रूरी ये है कि डिजिटल पेमेंट्स के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई, वो है रतन पी वटल। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर ये बनता है कि नीति आयोग ने चंद्रबाबू नायडू कमेटी बनाई जो कि प्रमोट क्या करेगी, कैशलेस सोसाइटी, डिजिटल इकोनॉमी, क्योंकि डीमोनेटाइजेशन के बाद में क्या हुआ कि पूरे कंट्री में जितने भी ट्रांजैक्शंस थे तो उनको क्या किया जाए कि डिजिटल कर दिया जाए, मतलब कि कैशलेस, ठीक है, ट्रांजैक्शंस हो। तो इसके लिए क्या है कि कैशलेस सोसाइटी या डिजिटल इकोनॉमी, तो इनको प्रमोट करने के लिए चंद्रबाबू नायडू जो है इनको अध्यक्ष बनाया गया, ठीक है, एक कमेटी का। तो ये पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आपका और भी है यहाँ पर, ये अगर पूछा है कि डीमोनेटाइजेशन के लिए आ, कौन सी कमेटी बनाई गई थी, तो जो सीएम कमेटी थे तो उन कमेटी के हेड कौन थे, एन चंद्रबाबू नायडू। तो दो तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पर बन जाते हैं। ओके, तो जो नीति आयोग ने तेरह सदस्यीय जो कमेटी बनाई, तो इसका मेन क्या वर्क था कि प्रमोशन करना कैशलेस सोसाइटी और डिजिटल इकोनॉमी का, ठीक है, ये फंडा पूरा था। और ये आंध्र प्रदेश के सीएम थे चंद्रबाबू नायडू। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आपका और यहाँ पर बनता है, इसमें क्या है कि जो यूनियन गवर्नमेंट है इसने अमिताभ कांत कमेटी जो है इसका गठन किया ई कॉमर्स रूल्स को एग्जामाइन करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर लें कि जो एग्जिस्टिंग पॉलिसी है ई कॉमर्स में तो उसको रीड करने के लिए, ठीक है, अमिताभ कांत कमेटी जो बनाई गई, तो ये पॉइंट आपका यहाँ जरूरी है। अब इसमें क्या है कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है या फिर जो वेरियस इशूज़ हैं ई कॉमर्स में, तो इनको स्टडी करने के लिए ये कमेटी का गठन किया गया। ओके, और इसके अध्यक्ष कौन थे, अमिताभ कांत, जो कि सीईओ है किसके, नीति आयोग के। ये नीति आयोग के सीईओ भी है। नीति का मतलब होता है national institution for transforming India. ये भारत का थिंक टैंक है। जैसे कि पहले प्लानिंग कमीशन होता था, उसकी जगह पर रिप्लेस करके हमने नीति आयोग को लाया गया था। ओके, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। अगर आपसे कभी पूछा है कि नीति आयोग के चेयरमैन कौन होते हैं, तो दोस्तों हमेशा पहले प्लानिंग कमीशन की चेयरमैन से प्राइम मिनिस्टर करते थे। अभी भी जो नीति आयोग है इसके जो चेयरमैन है वो भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ही होते हैं। ओके, एक क्वेश्चन आपका और है यहाँ पर, ये जब बहुत ही ज़्यादा सोरिंग प्राइसेस थे, रेट काफ़ी हाई जा रहे थे, तो उस टाइम पर यूनियन गवर्नमेंट ने क्या किया था कि जो अरविंद सुब्रमण्यम कमेटी जो है ये बनाई गई थी। इसमें क्या था, जो पल्सेस थे इनको डील करने के लिए कि इनके इनकी शॉर्टेज ना हो जगह पर, कोई लोग कालाबाजारी ना कर पाएँ या फिर इनके रेट ज़्यादा हाई ना पहुँचे, इसकी वजह से ये कमेटी का गठन किया गया था। ठीक है, और अरविंद सुब्रमण्यम कौन है, ये दोस्तों सिक्सटीन चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, अभी प्रेजेंट में भी। ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। फाइन, तो ये कमेटी जो है हाई जो है बनाई गई थी, अरुण जेटली जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं इन्होंने इसको रिकमेंड किया था और उनके बाद में ये जो कमेटी बनाई गई जिसके अध्यक्ष कौन है, ये है अरविंद सुब्रमण्यम कमेटी। ठीक है, ये पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं।
एक क्वेश्चन दोस्तों आपका और यहाँ पर बन जाता है, वो है श्याम बेनेगल कमेटी। तो इस ये कमेटी बनाई गई थी सेंसर बोर्ड में सुधार के लिए। ओके, तो आप यहाँ पर नोट कर लें, CBFC का मतलब होता है central board of film certification. ठीक है, तो इसमें रिवैम्प, रिवैम्प का मतलब होता है सुधार करना। तो रिवैम्प करने के लिए, सुधार करने के लिए श्याम बेनेगल कमेटी जो है इसका गठन किया गया गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। श्याम बेनेगल जो है वो हेड बनाए गए इस कमेटी के। जो ये कमेटी का गठन किया था वो किया था I and B ministry, मतलब कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री, इसने इस कमेटी को बनाया जिससे कि जो सेंसर बोर्ड है इसमें कुछ सुधार किए जा सके। फाइन, और इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट किसको की? यूनियन आईएनबी मिनिस्टर जब अरुण जेटली जी, उनको ये रिपोर्ट सबमिट की। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर और बनता है, बहुत ही जरूरी क्वेश्चन है। देखो जो बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट है इसको, इसका फास्ट ट्रैक जो मॉडल है उसके लिए एक कमेटी का गठन किया गया और उस कमेटी के हेड कौन होंगे? अरविंद पनागरिया कमेटी। ठीक है, ये पॉइंट आप नोट कर लें। तो यूनियन गवर्नमेंट ने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूट किया एक कमेटी के लिए फास्ट ट्रैक जो Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor है, ओके, जिस पर बुलेट ट्रेन दौड़ेगी। तो ये चीज़ आप नोट कर सकते हैं, इसके लिए अरविंद पनागरिया कमेटी जो है इसका गठन किया गया। ओके, तो इस कमेटी का मेन मकसद ये था कि जो जापानीज़ जो काउंटर पार्ट है उनके साथ में ऑफिशियली डील किया जाए और उनसे बात की जाए, तो उनके लिए ये कमेटी का गठन किया गया। फाइन, तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। एक चीज़ और है दोस्तों यहाँ पर, जो अरविंद पनागरिया है ये वाइस चेयरमैन है किसके? नीति आयोग के। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर और बनता है, ये है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से रिलेटेड। आपने तीन वर्ड सुने होंगे, एक आप सुनते होंगे पीपीपी, या फिर आप सुनते होंगे पी थ्री, या फिर थ्री पी। तो तीनों का मतलब सेम है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इसका मतलब दोस्तों ये होता था कि जो गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस हैं वो प्राइवेट कंपनीज के साथ में डील कर रहे हैं, तो उस पूरे मॉडल को नाम दिया गया पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स। तो इसमें क्या किया कि यूनियन गवर्नमेंट ने एक कमेटी का गठन किया, जिस कमेटी के हेड होंगे विजय केलकर जी, और ये पीपीपी इंफ्रा मॉडल जो है इसके लिए इन्होंने गठन किया इस कमेटी का। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। और ये 10 सदस्यीय कमेटी होगी, ठीक है, और इसमें क्या है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए ये कमेटी का गठन किया गया। ओके, ये पॉइंट आप नोट कर लें। ओके, और जो विजय केलकर हैं ये फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी रह चुके हैं, तो ये पॉइंट भी आपके लिए जरूरी बन जाता है। एक क्वेश्चन दोस्तों और भी जरूरी है। देखो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा है कि इंडस वाटर ट्रीटी को फिर से एग्जामाइन करने के लिए, मतलब कि उस पर रिव्यू करने के लिए गवर्नमेंट ने हाई लेवल टास्क फोर्स बनाया। ओके, तो क्वेश्चन यहाँ से ये बन जाता है कि ये जो पूरा पंगा है क्या, किस कंट्री के साथ में इंडस वाटर ट्रीटी का सिनेरियो था। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो इंडस वाटर ट्रीटी ये क्या है, सिंधु जल समझौता है। तो ये दोस्तों पाकिस्तान के साथ था, ये 1960 में हुआ था, 1960 में ये समझौता हुआ था नेहरू जी के टाइम पर। तो इसके बारे में आप इंटरनेट पर काफ़ी सारी डिटेल ले सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन ये बनता है कि जो इंडस वाटर ट्रीटी है इसके लिए यूनियन गवर्नमेंट ने फॉर्म किया था एक इंटर मिनिस्ट्रियल टास्क फोर्स, जो कि इसके स्ट्रेटजिक एस्पेक्ट्स के ऊपर वर्क करेगा, इंडस वाटर ट्रीटी जो पाकिस्तान कंट्री के साथ में हुई है। ओके, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। और इसके हेड कौन है, ये है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है नृपेंद्र मिश्रा। ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर लें कि इसके हेड कौन है। फाइन, तो अगर आप इसके बारे में डिटेल करना पढ़ना चाहते हैं तो आप वीडियो पॉज करके यहाँ पर ये पूरी डिटेल आप हिंदी में समझ सकते हैं। एक क्वेश्चन आपका और यहाँ पर बन जाता है कि एक कमेटी जो है जिसका फॉर्मेशन हुआ एग्जामाइन करने के लिए कि जो सी सी I am है इसको एग्जामाइन करने के लिए एक कमेटी का गठन हुआ। तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपको क्वेश्चन बताऊंगा कि ये कमेटी के हेड कौन है। पहले आप सी सी I am की फुल फॉर्म नोट कर लें, तो ये है Central Council of Indian Medicine. तो क्या है कि एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई जो कि इसको एग्जामाइन करेगी, किसको, regulatory bodies Central Council of Indian Medicine CCIM और साथ में CCH Central Council of Homeopathy और उनकी जो गवर्निंग लेजिस्लेशंस हैं जिनका नाम नोट कर लें, Indian Medicine Central Council Act 1970 and Homeopathy Central Council Act 1973। तो ये चीज़ आप नोट कर लें। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव, बेसिक मोटो ये था कि जो आयुष है इसमें रिफॉर्म्स किए जाएं। आपने आयुष के बारे में सुना होगा, ए से मतलब होता है दोस्तों आयुर्वेद, बाई से मतलब होता है योग, यू से होता है यूनानी और एस से मतलब होता है सिद्धा, एच का मतलब होता है होम्योपैथी। तो ये पूरा हमारे यहाँ पर एक सेपरेट मिनिस्ट्री है, आयुष मिनिस्ट्री है। ओके, तो क्या है कि जो Central Council of Indian Medicine CSIM है, तो इसको एग्जामाइन करने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया जिसकी हेड नोट कर लें, ये है अरविंद पनागरिया और ये वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के। तो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड आपसे कुछ इस फॉर्मेट में ही पूछे जाते हैं। एक प्रश्न आपका और यहाँ पर बहुत ही जरूरी है, इसमें कहा गया है कि जो आपने सुना होगा वर्चुअल करेंसीज, तो इसका जो फ्रेमवर्क है इसको स्टडी करने के लिए क्या इसको भारत में अप्लाई किया जाए, लागू किया जाए या नहीं किया जाए, इसको स्टडी करने के लिए कमेटी जो है वो बनाई गई और उस कमेटी के जो चेयर्ड मतलब कि हेड कौन है वो है श्री दिनेश मिश्रा। तो ये पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर लिया। मैं आपको वर्चुअल करेंसीज का एक बहुत ही सिंपल सा मतलब बता देता हूँ। वर्चुअल करेंसीज क्या होती हैं दोस्तों, ये क्रिप्टो करेंसीज होती हैं, इनका फिजिकल एग्जिस्टेंस कुछ भी नहीं होता है, ये केवल केवल वर्चुअल फॉर्मेट मतलब कि ये आपको दिखाई नहीं देंगे, लेकिन क्या है कि ये बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। जैसे कि बिटकॉइन की अगर हम बात करें तो बिटकॉइन जो है वो भारत में भी बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में है। एक बिटकॉइन को ऑथेंटिकेट करता है जैब पे नाम का एक एप्लीकेशन।
तो जैप पे क्या है, ये एक वैलेट है जो क्या करता है, बिटकॉइन की जो सेलिंग और परचेजिंग है उसको ये डील करता है। अगर आप बिटकॉइन को सेल और परचेज करना चाहते हैं भारत में तो आप जैप पे के थ्रू ये बिजनेस कर सकते हैं। बहुत ही ऑथेंटिक एप्लीकेशन है ये। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, बिटकॉइन का मतलब होता है ये होती है वर्चुअल करेंसी, मतलब कि जो जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस ना हो और कम्प्लीटली एक क्रिप्टो करेंसी भी है। क्रिप्टो करेंसी का मतलब है इसको आप हैक नहीं कर सकते, मतलब कहा जाए कि बहुत सारे N number of possible combinations इसमें बनते हैं जिनको आजकल हैक करना, जहाँ पर क्रिप्टोग्राफी लगती है वहाँ पर खुद जो डेटा होता है वो एक इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में जो है सेंडर से रिसीवर के एंड में जाता है, तो उसको हैक करना आजकल आसान नहीं है। तो गवर्नमेंट चाहती है कि क्या जो हमारे यहाँ की जनता है, क्या उसका पैसा अगर इसमें लगे तो उसके ऊपर जो रिस्क हो या फिर और भी मेजरमेंट हो, तो उनको स्टडी करने के लिए ही गवर्नमेंट ने एक एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क जो है ये पूरा वर्चुअल करेंसीज का, इसको स्टडी करने के लिए श्री दिनेश मिश्रा, दिनेश शर्मा जो है इनको हेड बनाया। अब क्या हो सकता है कि बिटकॉइन से मनी लॉन्ड्रिंग भी हो सकती है। क्या है कि बहुत सारा पैसा जो है बिटकॉइन के थ्रू हमने ट्रांसफ़र कर दिया एक कंट्री से दूसरे कंट्री में। अब इसमें क्या है कि बीच में आप ये नहीं पता कर सकते कि कौन सा सेंडर है। ओके, वो सेंडर की इंफॉर्मेशन जो है वो इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रहती है, वो आपको एक हैश कोड में दिखेगी जो कि आप उसको रीड नहीं कर सकते। जो बिटकॉइन सेंडर का एड्रेस होता है, ना आपको सेंडर का एड्रेस पता चलेगा ना आपको रिसीवर का एड्रेस पता चलेगा। तो ये थोड़ा सा फंडा है। बाकी और भी बिटकॉइन के ऊपर आप रिसर्च थोड़ी कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि बिटकॉइन अल्टीमेटली है क्या। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर यह है कि जो एक कमेटी बनाई गई जो कि स्कीम उड़ान है इसको मॉनिटर करेगी। ओके, तो सीधी सी बात ये समझ लो, उड़ान स्कीम क्या है, ये अफोर्डेबल स्कीम है जिसके अंतर्गत जो हमारे यहाँ के लोग हैं इनको फ्लाइट फैसिलिटी अवेलेबल कराई जा सके। उड़ान की टैगलाइन नोट कर लें, ये है उड़े देश के आम नागरिक। ओके, तो जो ये फ्लाइंग अफोर्डेबल रेट पर उपलब्ध कराई जाए इसके लिए जो है इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी जो है इसका गठन किया गया। ओके, और इसके हेड नोट कर लो, जो चेयरमैन इसके वो कौन है इस कमेटी के, श्री राजीव नयन चौबे। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है। एक प्रश्न आपका और यहाँ पर बन जाता है, ये है उदय कोटेक। उदय कोटेक का जैसे ही नाम आता है तो आप ये सोच सकते हैं जो कोटेक महिंद्रा बैंक है उसके ये जो है मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, तो executive vice chairman and managing director हैं। ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। उदय कोटेक को सेबी जो security and exchange board of India है, इसने हेड बनाया है किसका, कॉर्पोरेट गवर्नेंस पैनल का। ठीक है, तो क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस पैनल का हेड जो है सेबी ने किसको बनाया, तो ये उदय कोटेक को बनाया। फाइन, तो ये पॉइंट यहाँ पर जरूरी है, आप ये नोट कर सकते हैं। और ये जो कमेटी है ये एडवाइस देगी the market regulators on areas such as ensuring the active participation of independent directors in the functioning of companies. तो ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जिन पर ये कमेटी जो है अपने जो है एडवाइसेस देगी। फाइन, एक क्वेश्चन आपका और है यहाँ पर, ये है इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड जो है इसने दो एडवाइजरी कमेटीज जो है इनका गठन किया। अब दोनों कमेटी के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं, एक जो है सर्विस प्रोवाइडर्स हैं और एक क्या है कॉर्पोरेट लिक्विडेशन है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा है कि जो I B B I, I B B I, देखो आई बी बी आई जो है इसको हम कहते हैं भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता board, insolvency and bankruptcy board of India. ये जो है दोस्तों ये स्टेब्लिश हुआ था 1 अक्टूबर 2016 को, ठीक है, ये चीज़ आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं। और जो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड था 2016 उसके प्रोविजंस के अंतर्गत इसको बनाया गया। और इसके चेयरमैन जो है अभी वो कौन है, एम एस साहू हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये बनता है कि जो आई बी बी आई ने दो एडवाइजरी कमेटीज का गठन किया है, एक है सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, तो आप नोट कर लें the advisory committee on services, तो उसके हेड कौन होंगे, ये हैं एजुकेशनिस्ट, ये है मोहनदास पाई, ठीक है, ये आप नोट कर लें। दूसरा क्या है, कॉर्पोरेट लिक्विडेशन, तो जो एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी एंड लिक्विडेशन, तो इसके हेड कौन होंगे, ये होंगे उदय कोटक। तो ये दो क्वेश्चन केवल आपके यहाँ पर ये बनेंगे, आप इनको नोट कर लें क्योंकि एग्जाम में आपसे कुछ इस फॉर्मेट में वन लाइनर क्वेश्चन का ही फॉर्मेशन होता है। दोस्तों अगली वीडियो जो होगी उसमें मैं जो वन लाइनर आपके और क्वेश्चंस होंगे कमेटी के उनको मैं बता दूंगा, ताकि कमेटी आपकी कवर हो जाएंगी और एग्जाम में अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है तो आप उनको बना सकते हैं। और बाकी आप भी थोड़ी रिसर्च करते रहें ताकि कुछ क्वेश्चंस आपको भी और अच्छे मिल जाएं। यहाँ पर आप Banking की बहुत सारी वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और आप अपने दोस्तों तक इसको शेयर भी करें। यहाँ पर मैंने कुछ playlist दी हैं, आप इनको देख सकते हैं, इनके अंदर आपको काफ़ी वीडियोज़ मिलेंगी जो आपके एग्जाम्स के लिए ज़रूरी भी होंगी। आप हमें फॉलो कर सकते हैं ट्विटर पर, फेसबुक पर और हमारी वेबसाइट जो है current affairs funda dot com को, इसको रेगुलर विजिट करते रहें। So thank for watching this video, have a good day.